नमस्कार पशुपालक भाई, आपको मैं बता दूं कि आप जो भैंस, आपके पास जो भैंस है या भैंस आप खरीद रहे हो, चार गुण उस भैंस में है या नहीं है। चाहे आप किसी भी नस्ल की भैंस खरीदो, चाहे वो नीली रावी हो या फिर मुर्रा हो या जाफराबादी हो भैंस हो, या फिर आप कहीं से आगरा की तरफ से भी अगर आप भैंस खरीदो, यूपी से भी अगर भैंस खरीद रहे हो, या फिर आप बिहार में भैंस खरीद रहे हो, या किसी किसान से आप भैंस की खरीद के लेन देन करते हो, लेकिन चार गुण वो आपके भैंस में होना जरूरी है पशुपालक भाइयों। कम से कम भैंस का 12 से 14 लीटर होना दूध जरूरी है पशुपालक भाइयों। ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ है मीडियम भैंस का मैं बात कर रहा हूँ, यानी ना ज़्यादा हाइट ना ज़्यादा लो, यानी कि मीडियम, यानी मीडियम मतलब जो बराबर हर किसान उसको ले सकता है। क्योंकि अगर आप मुर्रा भैंस की तरफ अगर हम पशुपालक खरीदना चाहते हैं तो मुर्रा भैंस की प्राइस बहुत अधिक होती है। बहुत सारे पशुपालक भाई सोचते हैं यार मैं भैंस तो मुर्रा कैसे खरीदूंगा, इतना ज़्यादा दाम होता है, उतने मैं दो भैंस खरीद सकता हूँ। तो पशुपालक देखिए, मैं आपको चार गुण बताऊंगा बेसिक जो दुधारू भैंस की पहचान होगी, और तीन गुण मैं आपको बताऊं एक्स्ट्रा बताऊंगा जिससे आप समझ सकते हो कि कितनी ये दूध दे सकती है भैंस। तो पशुपालक, इससे पहले मैंने आपको बताया था कि मुर्रा नस्ल की असली भैंस की पहचान, जिसको आपने बहुत सारा प्यार सपोर्ट किया, उसको आपको धन्यवाद करता हूं। आपको इस चैनल के माध्यम से सही और सटीक जानकारियां भैंस या गाय या मछली पालन या बकरी पालन से सही और सटीक जानकारी मिलती और मिलती रहेगी। तो देखिए पशुपालक भाई, सबसे पहले हम अडर की तरफ जाते हैं। किसी भी भैंस अगर आप खरीदते हो, किसी भी नस्ल का खरीदते हो, आप सबसे पहले अडर को देखते हो। उसका जो पैर होता है, आगे का पैर, जैसा आप अपने स्क्रीन में फोटो देख रहे हो, आगे का पैर और पीछे का पैर दोनों का जो होता है अडर, इन दोनों के बीच में जो होता है थन जो होता है, लेवटी गादी जिसको हम बोलते हैं पशुपालक भाइयों, लेवटी गादी आपके जो पीछे का पेड़ है उससे कम से कम एक बित्ता निकला होना चाहिए और आगे भी एक बित्ता, यानी कि मान लीजिए अगर दो बित्ता अगर निकला हुआ है, वो भैंस दुधारू भैंस से कम से कम वो बारह लीटर आपको दूध दे सकते हैं पशुपालक भाइयों। दूसरी बात हम करते हैं पशुपालक भाई, मिल्क वैन। आप जब भी किसी भैंस को खरीदना, आप जो देख रहे हो स्क्रीन पे मिल्क वैन, ये मिल्क वैन पूरा जितना मोटा होगा, चाहे भैंस दुबली हो, पतली हो, मोटी हो या किसी भी नस्ल की हो, आप समझ जाना कम से कम ये भैंस 12 से 14 लीटर दूध देगी ही देगी पशुपालक भाइयों। ये जो मिल्क वैन आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो पशुपालक भाइयों, ये मिल्क वैन है। आप इस मिल्क वैन से भी जान सकते हो कि ये भैंस कितनी दूध दे सकती है। साथ साथ पशुपालक भाई देखिए, अडर जो उसका थन होता है, लेवटी गादी उसको हम बोलते हैं, लेवटी गादी पे आप देखोगे जिस तरह का घूरा घूरा टाइप का मैं स्क्रीन पे आपको बता रहा हूँ, ये थन पे देख रहे हो घूरा घूरा टाइप का ऐसा बना हुआ है, जितना उसके नस थन पे उभरे होंगे आगे पीछे दाएं बाएं, तो समझ जाना ये पशुपालक भाइयों, ये पशु दुधारू भैंस है, ये हमारे आगे की तरफ मुनाफा देगी ही देगी पशुपालक भाइयों। और पशुपालक भाई देखिए होता है क्या कि अगर हमें जानते हो कि भैंस को एक लीटर दूध बनाना होता है, अगर उसको एक लीटर दूध अगर अपने में तैयार करना है, 400 से 500 ग्राम पर यानी कि लीटर उसको खून, उसका खून जो होता है ब्लड अप डाउन थन में करता रहता है, जिससे पशु का दूध तैयार होता है पशुपालक भाई। ये जो पशुपालक भाई मैंने आपको दो फॉर्मूले बताए, बेसिक फॉर्मूला है। तीसरा फॉर्मूला पशुपालक भाई, जब चमड़ी, जितनी चमड़ी उसकी सॉफ्ट होगी, जितनी चमड़ी स्किन उसकी और लूज होगी, यानी कि आप जब चमड़ी को ऐसे खींचोगे, आप देखो वो साइंटिफिकली बिल्कुल जेन्युइन तरीके से वो आपस में चिपकेगी, यानी पतली होगी चमड़ी, तो आप समझ जाना भैंस दुधारू भैंस है, हमारे लिए फायदेमंद का सौदा है पशुपालक भाइयों। दूसरी बात पशुपालक, पशु शांत स्वभाव की होनी चाहिए। भैंस शांत स्वभाव की हो, चाहे सिंग मुरा हो, टेढ़ा हो, सिंग ना हो, टूटा हुआ सिंग हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है पशुपालक, क्योंकि आप दूध के पर्पज से आप उसको खरीद रहे हो। ठीक पशुपालक भाइयों, आप उसको सिंग को देख लेना, सिंग कैसा भी हो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। गर्दन थोड़ी छोटी होनी चाहिए पशुपालक। और हम बात करते हैं पशुपालक, उसको जो स्किन की मैंने आपको बताया, स्किन में उसकी चमक होनी चाहिए, यानी कि चमक मतलब वो बीमार टाइप की ना हो। बीमार जब भी भैंस रहेगी वो हर हमेशा सर को नीचे रखेगी। जो भैंस बीमार नहीं होगी वो हमेशा सर को ऊपर रखेगी पशुपालक भाइयों। और मैं आपको बताना चाहता हूँ पशुपालक भाई, देखिए होता है क्या पशुपालक भाई, आपको जब आप भैंस खरीदने मंडी की तरफ या कहीं से भैंस जब खरीदते हो, या किस तरह से आप मान लो कोई आपको अगर भैंस परचेज करवाता है, आप भैंस को देखना कितने शांत स्वभाव की है। शांत स्वभाव मतलब बिल्कुल भैंस शांत स्वभाव की हो। आप अगर उनके नीचे कटरी या बछड़ी हो, आप जैसे कटरी को जब खोलोगे, वो कटरे को दूध पीने दे रही है कि नहीं दे रही है, लात मार रही है नहीं मार रही है, ये भी चीज़ आपको नोटिस करना है पशु पर। अगर वो लात मार रही है, दूध देने नहीं दे रही है, आप समझ जाना ये पशु में कुछ ना कुछ डिफॉल्ट यानी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, या हो सकता है उसके थन में कोई प्रॉब्लम होगा, हो सकता है उसको थनेला हो सकता है पशुपालक भाई, वो इसीलिए अपने बच्चों को दूध पीने नहीं दे रही है। और पशुपालक देखिए मौन मुख्य जो बातें होती हैं कि पशु के थन, जैसे उसके चार थन होते हैं, चार थन अपने स्क्रीन पर देख रहे हो, उसको जब चार थन इधर से उंगली डालोगे, चार ऐसे इधर से डालोगे, या चार दाएं चार बाएं से डालोगे, चारों थन का साइज बराबर होगा। हो सकता है थोड़ी सी जो थन की जो आ, जो लेवटी है वो थोड़ी सी ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो सकती है, जो उनकी छिमरी होती है, बांटे होती हैं, वो देख सकते हो थोड़ा इधर उधर दाएं बाएं हो सकता है, लेकिन उसका दूध अच्छा होगा पशुपालक भाइयों। और पशुपालक देखिए, आप कभी भी भैंस खरीदो पशुपालक, कभी भी आप भैंस जब खरीदते हो, दुधारू भैंस खरीदते हो जो आपको प्रॉपर दूध दे सकती है, ये चार पांच नस्ल की कहीं भी आप भैंस खरीदते हो पशुपालक भाइयों, हो सकता है पशुपालक आप भैंस बिहार में खरीद रहे हो, हो सकता है आप हरियाणा में खरीद रहे हो, हो सकता है आप पंजाब में खरीद रहे हो, हो सकता है आप कहीं से भी भैंस को आप खरीद रहे हो, किसी भी नस्ल की भैंस को खरीद रहे हो, लेकिन जो चार पांच मुख्य गुण होते हैं जो आपको माला माल कर सकते हैं पैसे से, आपको प्रॉपर दूध दे सकते हैं, वो लंबे समय तक दूध दे सकती है। आप एक चीज़ और नोटिस करना पशुपालक भाइयों कि वो पशु जिस किसान से आप पशु को खरीद रहे हो या आपके पास वो भैंस है, उससे पूछना कि भाई साहब आपने एआई करवाया था या यानी कि कोई डॉक्टर से आपने सीमेंट डलवाया था, या ये आपकी जो भैंस तैयार हुई या आपने खुद खुट्टे पर तैयार किया, या बुल का किसी बुल का ये नेचुरल बुल का आ, कटरा बछड़िया है, आप उनसे भी चीज़ पूछ लेना, इसकी माँ दूध कितना देती, आप वो भी चीज़ पूछ लेना पशुपालक भाई। ये जो साइंटिफिकली प्रूफ चीज़, यानी आपकी नस्ल कोई सी भी नस्ल की भैंस हो, लेकिन ये चार पांच गुण आपके भैंस में होना जरूरी है पशुपालक भाइयों।
आप कोई सी भी नस्ल की भैंस खरीदो, कहीं से भी खरीदो भैंस की नस्ल, लेकिन चार पाँच एक गुण होना ज़रूरी है जिससे आपकी भैंस जो अधिक दूध दे सकती है पशुपालक भाई और आपके दूध को मुनाफे की तरफ बढ़ा सकती है पशुपालक भाइयों। तो I hope पशुपालक आपको समझ में आ गई होगी कि कहीं से भी हम भैंस को खरीदें, हमारे पास जितने मैंने आपको गुण बताए वो गुण उभर के आपके भैंस में आ जाए या आपकी भैंस के पास उभर के मिलता हो तो उस भैंस को आप कहीं से भी परचेस कर सकते हो, चाहे वो प्राइस लो प्राइस में हो या हाई प्राइस में हो। यानी मेरे कहने का मतलब है किसी भी नस्ल का हो, क्योंकि नस्ल के ऊपर भैंस का दाम लगता है। ठीक पशुपालक भाई, हम जानते हैं मुर्रा नस्ल भैंस बहुत अधिक दूध देती है। हो सकता है कि जो हम भैंस खरीद रहे हैं वो क्रॉस ब्रीड हो, क्रॉस ब्रीड हो, मुर्रा नस्ल में ना हो, नीली रावी नस्ल में ना हो, क्रॉस ब्रीड में हो, वो भैंस दुधारू भैंस है, आप उस भैंस को परचेस कर सकते हो पशुपालक भाइयों। आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है, आप इस भैंस को खरीद के अपना मुनाफा कर सकते हो, डेयरी फार्म को आगे बढ़ा सकते हो। तो धन्यवाद पशुपालक भाइयों, किसान भाइयों, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।